और अब बात इस साल होने वाले लोकसभा चुनाव को लेकर विपक्षी गठबंधन में सीटों के तालमेल पर चल रही कवायद की करेंगे। कल यूपी और महाराष्ट्र को लेकर बातचीत हुई। सीटों के तालमेल का कोई आधिकारिक ऐलान तो नहीं हुआ है, लेकिन शिवसेना के प्रवक्ता संजय राउत ने दावा किया कि बातचीत करीब करीब फाइनल है। आशुतोष मिश्रा मेरे सहयोगी जुड़ गए हैं तमाम जानकारी के साथ। आशुतोष, संजय राउत तो ये कह रहे हैं कि करीब करीब बातचीत फाइनल हो, हो गई है, एक ही मीटिंग में सब कुछ तय हो गया।
देखिए, तीन दिनों में तीन घटक दलों के साथ जो बैठक हुई है और सबने एक ही बात कहा कि अच्छे माहौल में बातचीत हो रही है। और ये भी बड़ी हैरत की बात है कि महाराष्ट्र की बात भी दो, चाहे कांग्रेस हो चाहे शिवसेना, दोनों एक ही जैसी बात कर रहे हैं कि हाँ सब कुछ ठीक ठाक रहा है। जानकारी जो यहाँ तक आई है कि अभी लगभग जो सहमति बन रही है उसमें कांग्रेस को बीस सीटें, शिवसेना को अट्ठारह सीटें, एनसीपी को, शरद पवार गुट को आठ सीटें, जबकि राजू शेट्टी को कांग्रेस अपने खाते से एक या दो सीटें दे सकती है, प्रकाश आंबेडकर की पार्टी को दो सीटें दी जा सकती हैं। तो यहाँ तक की सहमति अगर बनती हुई दिखाई दे रही है तो ये अपने आप में कि यहाँ रोज ये माना जा रहा था कि इतनी इस तरह की माथापच्ची हो रही है, लड़ाई झगड़ा है आपस में, लेकिन तीन दिनों में उन्होंने आखिर सुलझाने की कोशिश की।
तो क्या माने, जो संजय राउत ने डिमांड की थी वो, वो पूरी हो गई है?
लेकिन ये अभी फाइनल है या नहीं ये तब पता चलेगा जब चौदह और पंद्रह तारीख को।
जितनी सीटें उन्होंने मांगी थी पूरी हो गई है वो डिमांड?
देखिए, अभी तक असहमति खुल करके शिवसेना ने जताई नहीं है और इसीलिए मैं कह रहा हूं कि अगर मान लीजिए अगर किसी की असहमति है तो दो, दो या तीन सीटों से ज्यादा नहीं होगी, क्योंकि अगर शिवसेना कांग्रेस बीस सीटों पर लड़ रही है तो शिवसेना को भी अट्ठारह सीटों पर, सोलह सीटों पर अकोमोडेट किया जा रहा है। लेकिन इस पर आखिरी मुहर तभी लगेगी जब सोनिया गांधी और उसके साथ साथ शरद पवार और उद्धव ठाकरे चौदह पंद्रह तारीख को जो प्रस्तावित बैठक है, तो ये जरूर मान सकते हैं कि मकर संक्रांति के बाद शायद कम से कम महाराष्ट्र के गठबंधन पर औपचारिक ऐलान भी हो जाए।
ठीक है, बने रहिए हमारे साथ। इस बीच मल्लिकार्जुन खड़गे और संजय राउत सीटों के बंटवारे को लेकर इस मीटिंग के बाद क्या कुछ कह रहे हैं, सुनिए।
सीट शेयरिंग अपने अपने एरिया में वो तो कर रहे हैं और हमारे लोग भी जिस जिस जगह जो पूछना है वो हमारी कमेटी जाके पूछ रही है, तो वो जल्द से जल्द निपटा लेंगे हम।
बहुत ही संक्षिप्त में इतना ही कहूंगा कि ये पूरे संघर्ष का जो दौर चल रहा है उसमें हम सब एक साथ हैं, एक साथ रहेंगे, एक साथ चुनाव लड़ेंगे और महाराष्ट्र एक ऐसा राज्य बनेगा जहां ज्यादा से ज्यादा सीटें इंडिया गठबंधन के हम चुनकर लेके आएंगे। हमारे में कोई मतभेद नहीं है सीट शेयरिंग में, सभी सीट पर वन टू वन बात हो गई है और लगभग हमारी सबकी सहमति उस पर हो गई है। बोलिए,
कितने सीटों पर कितने?
वो आंकड़ा बाद में आ जाएगा, आंकड़े बाद में लगाएंगे हम।
तो शिवसेना के मुताबिक महाराष्ट्र में सीटों का बंटवारा तो करीब करीब फाइनल हो गया है, लेकिन उत्तर प्रदेश में पेच फंसा हुआ है। दरअसल बीएसपी को लेकर पेच फंसा है। बताया यह जा रहा है कि अखिलेश यादव बीएसपी को साथ लेने के पक्ष में ही नहीं है। सूत्रों के मुताबिक इसी मुद्दे पर कल यूपी के मुद्दे पर बैठक आनन फानन में खत्म हो गई। आज तक ने यही सवाल कांग्रेस नेता सलमान खुर्शीद से पूछा, तो सुनिए उनका जवाब क्या था।
सबसे कम मिनट की बैठक उत्तर प्रदेश पर रही। आप खुद एक सदस्य हैं अलायंस कमेटी के, क्या रामगोपाल यादव बीएसपी के मामले में बिफर गए, ये कहा जा रहा है?
हमने ये बात ही नहीं करी।
हाँ।
हम सिर्फ उनसे उस उनकी पार्टी की और वो हमसे हमारी पार्टी की बात कर रहे थे कि हम एक दूसरे के सहयोग को कैसे बढ़ा सकते हैं और कैसे संपन्न कर सकते हैं इन इन कॉन्वर्सेशंस को जो हमारी बातचीत चल रही है, जो चर्चा चल रही है, इसको शीघ्र ही हम संपन्न कर सकें और एक सूची बना लें जिसमें हम एक दूसरे के सहयोगी बनकर उत्तर प्रदेश में एक नया वातावरण पैदा करें। आज इस पर बातचीत हुई थी। इतनी बातचीत करने में आपको बताने में सिर्फ दो मिनट लगे, तो आप ये कह रहे हैं कि वो कम समय में ये बात हो गई। जहां आम वहां तो हम सीटों तक पहुंच वहां वहां हम सीटों तक पहुंच गए थे।
जी, क्योंकि महाराष्ट्र की लंबी चली और वहां अस्सी सीटें यूपी में, वो खत्म हो गई थी।
उनकी ये उनके साथ ये हमारी तीसरी बैठक थी, सीटों तक हम पहुंच गए थे। समाजवादी पार्टी के साथ आज हमारी पहली बैठक हुई है, तो थोड़ा सा हमें समय दीजिए, तो हम वहां भी एक लंबी लंबी कतार करके और एक लंबी बातचीत करके आपको बताएंगे।
ये तीसरा और चौथा पार्टनर भी लाएंगे आप? चौथा क्या बीएसपी हो सकती है? क्योंकि आप दोनों की अलग अलग राय है उसमें।
अभी हमारी नहीं नहीं हमारी कोई अलग
सपा नहीं चाहती कि हाथी जो है रूम में एंटर करे।
हमारी कोई राय नहीं है। सपा और हमारा समझौता है, india alliance में हम दोनों हैं, हमारी एक ही राय है, हमारे नेताओं को यही आदेश है, एक ही राय से हम आगे बढ़ेंगे। india alliance में कुछ होता है, ऊपर कहीं कुछ बात होती है, उसका हमको अभी उसकी कोई हमें ना जानकारी है, ना उस पर हमें कुछ कार्रवाई करनी है।